C और C++ में Pointers पर Spoken Tutorial में आपका स्वागत है. इस Tutorial में हम सीखेंगे Pointers, Pointers बनाना और Pointers पर कारियर. हम यह एक उदारण के माध्यम से करेंगे. इस Tutorial को Record करने के लिए मैं Ubuntu Operating System Version 11.10, Ubuntu पर GCC और G++ Compiler Version 4.6.1 का उपयोग कर रहा हूँ. Pointers के परीचय के साथ शुरू करें. Pointers Memory में स्थान इंगित करता है. Pointers Memory को संचित करता है. यह उस Address में संचित Value भी देता है. अब Pointers पर एक उदारण देखें. ध्यान दे हमारा File Name Pointers Underscore Demo.C है. अब हम Code के माध्यम से चलते हैं. यह हमारी Header File Stdio.H है. यह हमारा Main Function है. यह हमारे पास Value 10 के साथ Long Integer Num है. तो हम एक Pointer PTR घोशित करते हैं. अस्टिक चिन्न का उपयोग Pointer को घोशित करने के लिए किया जाता है. यह Pointer Long Int के प्रकार को इंगित कर सकता है. स्टेटमेंट में M% का उपयोग Variable के Memory Address को Retrieve करने के लिए किया जाता है. अतर M% Num Num का Memory Address देगा. यह स्टेटमेंट Variable Num का Address प्रिंट करेगा. यहाँ पर PTR Num के Address को संचित करता है. यह स्टेटमेंट PTR का Address प्रिंट करेगा. Size of Function PTR का आकार दर्शाएगा. यह PTR की Value देगा जो Num का Memory Address है. और यहाँ Asterisk PTR Address पर Value देगा. अतर Asterisk का उपयोग Memory Address नहीं देगा. इसके बजाए यह Value देगा. %LD Long Int के लिए Format Specifier है. अब Program को निश्पादित करें. Ctrl Alt और T Keys अपने कीबोर्ड पर एक साथ दबा कर Terminal Window खोलें. निश्पादित करने के लिए टाइप करें. gcc pointers underscore demo.c – point. Enter दबाएं. टाइप करें . slash point. Enter दबाएं. आउटपुट प्रदर्शित होता है. हम देखते हैं कि नम अड्रेस और PTR Value समान है. जबकि नम का Memory Address और PTR भिन्न है Poynter का आकार 8 Bytes है और PTR द्वारा चिन्नित वैल्यू 10 है जो नम को दी गई है अब समान प्रोग्राम C++ में देखते हैं ध्यान दे हमारा फाइल नेम pointer-demo.cpp है यहां हम कुछ परिवर्तन देखते हैं जैसे Iostream के रूप में header फाइल तो हम std name space का उपयोग कर रहे हैं और हमारे पास print up function की जगह पर cout function है बाकी सभी चीजे समान हैं प्रोग्राम को निश्पादित करें अपने terminal पर वापस जाएं निश्पादित करने के लिए टाइप करें जी प्लस प्लस स्पेस पॉइंटर्स अंडर्सकोर डेमो.cpp स्पेस हाइफ़नो स्पेस पॉइंटर दबैंग टाइप करें .slash.1 एंटर दबैंग हम देख सकते हैं कि आउटपुट हमारे c प्रोग्राम के समान है अब इस टुटॉरियल के अंत में आ गये हैं अपनी स्लाइड पर वापस आएं संक्षेप में इस टुटॉरियल में हमने सीखा पॉइंटर के बारे में पॉइंटर बनाना और पॉइंटर पर कारियर नियत कारिय के रूप में वेरियेबल और पॉइंटर को गोशित करने के लिए एक C और C++ प्रोग्राम लिखें वेरियेबल के एड्रेस को पॉइंटर में संचित करें और pointer की value प्रिंट करें निमन लिंक पर उपलब्द वीडियो देखें यह spoken tutorial project को सारा अंशित करता है यदि आपके पास अच्छा bandwidth नहीं है तो आप इसे डाउनलोड करके भी देख सकते हैं spoken tutorial project team spoken tutorial का उपयोग करके कार्यशालाएं भी चलाती है online test pass करने वालों को प्रमान पत्र भी देते हैं अधिक जानकारी के लिए contact at the red spoken-tutorial.org पर लिखें spoken tutorial project talk to a teacher project का हिस्सा है यह भारत सरकार के MHRD के ICT के माध्यम से राष्ट्रिय साक्षरता मिशन द्वारा समर्थित है इस मिशन पर अधिक जानकारी निम्नलिंक पर उपलब्द है यह स्क्रिप्ट प्रवाकर द्वारा अनुवादित है मैं यह श्वोरा बाप से विदा लेता हूँ दन्यवाद